सलमान खान की शो बिग बोस में आए दिन नए ट्विश्ट देखने को मिलते रहते हैं शो का साथवा हफता शुरू होने जा रहा है ऐसे में कंटेस्टेंट्स के बीच फिनाले की रेस के लिए मुकाबला देखने को मिल रहा है हाली में शो के सभी कंटेस्टेंट्स ट्रोफी पर अपनी दावेदारी और विएपी जोन में जाने के लिए एक दूसरे से लटते जगडते नजर आये पाँच सदस्य इस तास्क में घर के विएपी कंटेस्टेंट्स बने शो में हफते भर खूब बवाल देखने को मिला उसके बाद वीकेंड का वार आया शो की होश्ट सल्मान खान इस बार भी वीकेंड का वार में सब की क्लांस लगाते हुए नजर आये सल्मान खान ने इस दोरान घरवालों से बात करते हुए परतीक सहचपाल को उनके पिछले हफते किये गए बिहेवियर के लिए खूब खरीगोटी सुनाई दरसल पूरा मामला ये है कि परतीक ने पिछले हफते राजीव का खूब मजा कुडाया था का ये कोई कुणिशो है जो आप सलमान खान में परता उड़ा लगा देवे परतीक से पूछा की सल्मान खान ने गुल्से में पर्दीक से कहा कि तुम राजीव अदित्य से बोल रहे थे कि कभी मैंने वो वाली सिमा कि पर्दीक तुम सब पर जाग बताने की को शिश कर रहे से आख राजीव तुम पर जोग बनाना शुरू कर दिया तो तुम रोना शुरू कर दोगे पर्दीक से सल्मान खान ने ये कहा कि अगर पर्दीक मैं घर के अंदर होता तो तुम घर से बाहर निकलने के लिए भीक मांगते सल्मान ने आगे कहा कि परतीक अगर मैं घर के अंदर होता तो तुम्हारा क्या हाल करता ये तुम सोच भी नहीं सकते जाते जाते आपको बता दे कि सल्मान खान की फटकार लगाने के बाद परतीक सहचपाल अपनी सफाई में कहते हैं कि उनका कोई भी गलत इरादा बिल्कुल भी नहीं था लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं आप से माफि मांगता हूँ और आगे से मैं इस बात का ध्यान रखूँगा अगर आपको ये ख़बर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले